शाहपुर के करेरी लेक में फंसे सभी पर्यटकों को सुरक्षित निकाल लिया गया है। शाम करीब साढ़े तीन बजे तमाम पर्यटकों को करेरी गाँव में पहुँचा दिया गया था। पुलिस सभी पर्यटकों को लेकर धर्मशाला के लिए रवाना हो गई है। एसपी दिनेश कुमार व पुलिस थाना प्रभारी मैक्लोडगंज अजीत मौके पर मौजूद रहे। आपको बता दें कि रविवार को मौसम साफ होने के चलते भारी संख्या में पर्यटक करेरी लेक गए थे। करेरी लेक पहुँचने के लिए करेरी गाँव से करीब 16 किलोमीटर का पैदल सफर तय करना पड़ता है। शाम ढलते ही मौसम ने करवट ली तथा रात करीब 9 बजे भारी बर्फबारी शुरू हो गई। सुबह करेरी लेक के आसपास साढ़े तीन से चार फीट बर्फबारी गिर चुकी थी। ये जानकारी डीसी व एसपी कांगड़ा तक पहुँची, जिसके तुरंत बाद एएसपी दिनेश कुमार के नेतृत्व में एक रेस्क्यू टीम करेरी के लिए रवाना हो गई, जबकि स्थानीय युवाओं की एक टीम अपने स्तर पर करेरी लेक के लिए रवाना हो गई। प्रत्यक्षदर्शियों के मुताबिक सुबह करेरी लेक गए गाइड व दुकानदारों ने पर्यटक को लेकर करेरी गाँव का रुख कर दिया था। पुलिस की रेस्क्यू टीम भी करेरी लेक के लिए रवाना हो गई थी। उन्होंने बताया कि वे अपने साथ बिस्किट व खाना भी ले गए थे। शाम करीब साढ़े तीन बजे तमाम पर्यटकों को करेरी गाँव पहुँचा दिया गया है। करेरी लेक में हरियाणा, दिल्ली, चंडीगढ़, यूपी व प्रदेश के पर्यटक फंसे थे। एएसपी दिनेश शर्मा ने बताया कि उन्हें सुबह कंट्रोल रूम से सूचना मिली थी कि करेरी लेक में भारी संख्या में पर्यटक बर्फ में फंस गए हैं। खबर मिलते ही रेस्क्यू टीम के साथ वे खुद मौके पर पहुँचे तथा स्थानीय लोगों के सहयोग से 70 पर्यटकों को सुरक्षित करेरी गाँव पहुँचा दिया गया है।
और देखिए कल रात को काफ़ी स्नोफॉल हुआ है और ख़ास करके जो करेरी का इलाका जो बताया जा रहा है, लगभग डेढ़ फीट के आसपास लोग बता रहे हैं कि वहाँ पर स्नोफॉल हुआ है। और वहाँ पर जो सुबह सूचना आई थी, लोगों ने ये बताया कि लगभग सौ के आसपास लोग स्टैंडर्ड हैं वहाँ पे, टूरिस्ट जो हैं। और सुबह ही हमारी जो टीम्स हैं करेरी के लिए रवाना कर दी गई थी। शुरुआत में जो हमारी वहाँ की लोकल वॉलंटियर्स की टीम है, वो पंद्रह की टीम वो गई। उसके बाद हमारे पास होम गार्ड्स और पुलिस की जो टीम है, उनको रवाना किया गया। माउंटेनियरिंग इंस्टीट्यूट की जो हमारी टीम है, उनको रवाना किया गया। हमारा प्रशासन की तरफ से नायब तहसीलदार गए थे और पुलिस की तरफ से एसपी साहब और एडिशनल एसपी साहब भी गए हुए थे। और सुरक्षित तिहत्तर के तिहत्तर जो टूरिस्ट स्टैंडर्ड थे, उनको वापस लाया गया है और सभी के सभी हेल्दी हैं और सब अपने अपने घरों के लिए प्रस्थान कर चुके हैं।